नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू STUDY NEWS. आज हम लोग बहुमुखी प्रतिभा के संपन्न विद्वान अलेक्जेंडर वॉन हम्बोल्ट के बारे में जानेंगे। ये एक बहुत ही गजब के वैज्ञानिक हैं। इनका जन्म 14 सितंबर सत्रह सौ उनहत्तर में जर्मनी के Berlin में हुआ था। जर्मनी की राजधानी है Berlin, वहाँ पे इनका जन्म हुआ था। हम्बोल्ट के पिता का नाम अलेक्जेंडर जॉर्ज वॉन हम्बोल्ट था, जहाँ से इन्होंने अपना नाम अलेक्जेंडर वॉन हम्बोल्ट रखा, और माँ का नाम Maria Elizabeth था। हम्बोल्ट का जन्म एक संपन्न परिवार में हुआ था, यानी एक ठीक-ठाक परिवार था, पैसे की कोई कमी नहीं थी इनके परिवार में, वहाँ पे इनका जन्म हुआ था। अगर हम्बोल्ट के एजुकेशन की बात करें तो इन्हें कई सब्जेक्ट्स में इंटरेस्ट था। 18 वर्ष की ही आयु तक इन्होंने अपनी एजुकेशन जो है प्राइवेट सेक्टर या प्राइवेट स्कूल्स में की, जहाँ इन्हें वनस्पति विज्ञान यानी botany में इंटरेस्ट डेवलप हुआ इनका। फिर इन्होंने जैसे जैसे अपनी एजुकेशन कंप्लीट की या आगे बढ़ाई, वैसे वैसे इनकी रुचि कई विषयों में हुई, जैसे geology, केमिस्ट्री, एंटोनॉमी, फिजियोलॉजी और Geography. इन सब में इनका इंटरेस्ट बढ़ता चला गया समय के साथ साथ, और हम्बोल्ट ने इसमें अपना एक अपना सभी सब्जेक्ट्स में कुछ ना कुछ अहम योगदान दिया है। बहुत सारे विषयों में इंटरेस्ट होने के कारण हम्बोल्ट को POLYMATH कहा जाता है। POLYMATH का मतलब सिंपल है कि किसी विज्ञान को एक से अधिक विषयों में रुचि हो और उसमें गहरी जानकारी हो तो उस वैज्ञानिक को या उस व्यक्ति को POLYMATH कहा जाता है। अब हम इनके ट्रैवल लाइफ के बारे में बताते हैं, क्योंकि इन्होंने जो भी रिसर्च किए, जो भी योगदान दिया विज्ञान के क्षेत्र में, इन्होंने ट्रैवल करके जानकारी प्राप्त करके ही किया है। अब जब हम्बोल्ट की STUDY कंप्लीट हो गई तो उसके बाद ये सत्रह सौ इक्यानवे में इन्होंने कई जगहों की यात्राएं की और सत्रह सौ संतानवे में इनकी माँ की मृत्यु हो गई। इसके बाद इन्होंने नब्बे हज़ार किलोमीटर की एक लंबी यात्रा शुरू की। इस दौरान इन्होंने साउथ अमेरिका के एंडीज के दुर्गम पहाड़ियों पर और अमेजन से लेकर Cuba, यूएसए की यात्राएं की। उन्नीस सौ इक्यानवे के इस यात्रा के दौरान ही जब हम्बोल्ट 21 साल के हुए, तब इन्होंने 1790 में फोस्टर्स नाम के विद्वान के साथ अपनी पहली विदेशी समुद्री यात्रा शुरू की थी। इस यात्रा के बाद हम्बोल्ट ने 1799 में दूसरी यात्रा की। Cuba की यात्रा 1800 ईस्वी में शुरू की थी, जहां पर इन्होंने वनस्पति के फील्ड में कई काम किए और बहुत सारा योगदान दिया। Cuba के बारे में तो इतना तक कहा जाता है कि Cuba में जब हम्बोल्ट कई साइंटिफिक और सामाजिक काम वहाँ पे उन्होंने किए, जिसकी वजह से इन्हें Cuba का दूसरा खोजकर्ता भी माना जाता है। अब आप समझ सकते हैं कि इनकी यात्रा कितनी बड़ी और कितनी विस्तृत थी कि इन्होंने एंडीज पर्वत श्रेणियों से लेकर अमेजन के सघन और दलदली प्रदेश और लानोस के घास के मैदान और ओरिनोको नदी के ऊपरी घाटी तक यात्राएं की थी। 1804 में यूएसए की यात्रा शुरू की। हम्बोल्ट ने अपनी यात्रा के द्वारा एक विस्तृत डायरी भी लिखी, जिसमें इन्होंने अपने पूरे अभियान के बारे में लिखा था, जिसे बाद में प्रकाशित भी किया गया था।
यहाँ पर आप देख सकते हैं हम्बोल्ट के इंपॉर्टेंट बुक्स हैं जो प्रसिद्ध हुई। प्रसिद्ध बुक में पहला है RHINELAND वेसाल्ट, ये एक शोध ग्रंथ है। फिर उसके बाद है experiences of the new world, ये नई दुनिया की यात्राओं के बारे में इस पर आधारित है। इस बुक में भूविज्ञान, वनस्पति शास्त्र, मौसम विज्ञान के बारे में जानकारी मिलती है और इनसे जुड़े कई चित्र भी इसमें दिए गए हैं। थर्ड बुक के बारे में बात करूं जिसका नाम है एशिया सेंट्रल, इसमें यूराल एवं पश्चिमी साइबेरिया के खनिज संसाधनों के बारे में जानकारी मिलती है। चौथी बुक है कॉस्मोस, ये हम्बोल्ट की सबसे प्रसिद्ध बुक है। इसकी रचना दक्षिण अमेरिका की यात्रा पर की गई थी जो पांच खंडों में है। इस बुक का प्रकाशन 1845 से अठारह तक किया गया। ये बुक सत्रह वर्षों में पूरी हुई थी। पहले खंड में इन्होंने सात संकल्पना बताई है, जिसमें पहली है पृथ्वी तल का अध्ययन मानव निवास घर के रूप में, और इसी से मानव भूगोल की नींव पड़ी है। इसमें दूसरा पॉइंट दिया है भूगोल स्थानिक वितरण का विज्ञान है। फिर यहाँ पर देखिए थर्ड पॉइंट लिखा है general geography is physical geography. Fourth point है geography is the science of relations, जिसका मतलब है भूगोल जो है वो संबंधों का विज्ञान है। मतलब कि भूगोल को लोग जब भी पढ़ते हैं किसी न किसी सब्जेक्ट से रिलेट जरूर करते हैं। फिफ्थ पॉइंट दिया है the study of geography requires an understanding of geographical analysis. इसमें बताया है कि भूगोल के अध्ययन में भौगोलिक विश्लेषण की समझ जरूरी है। मतलब कि आप भूगोल का अध्ययन कर रहे हैं तो उसमें भौगोलिक विश्लेषण की समझ, मतलब कि आपको उस स्थान के बारे में, उसकी प्रकृति के बारे में जानना बहुत ही ज़रूरी है, नहीं तो आप एकदम सटीक जानकारी या सटीक विश्लेषण नहीं कर पाएंगे। छठवां पॉइंट है कि भूगोल की परिघटनाओं में विसंगति पाई जाती है। मतलब कि अभी तक भौगोलिक इतिहास में जो भी घटनाएं हुई हैं उसमें विसंगति पाई गई है। सही बात है कि क्योंकि जो माउंटेन आज से दस हज़ार साल पहले थे, जैसे भी रहे होंगे वो आज उसी तरीके से नहीं पाए जाएंगे, उसमें कुछ ना कुछ बदलाव तो हुए ही होंगे, तो उसमें समानता तो नहीं होगी, उसमें विषमता होगी। इसीलिए हम्बोल्ट ने कहा कि उसमें विसंगति पाई जाएगी। और लास्ट पॉइंट है concept of unity of nature. इसका मतलब है कि प्रकृति की एकता का संकल्पना। यही सात संकल-, संकल्पनाओं को हम्बोल्ट ने बताए हैं, आप इन्हें याद रख लीजिएगा। अब हम ये जानते हैं कि भूगोल के विकास में हम्बोल्ट ने क्या-क्या महत्वपूर्ण योगदान दिए हैं। हम्बोल्ट ने भूगोल की परिभाषा और उद्देश्य के बारे में बताया है। उन्होंने भूगोल को अत्यंत व्यापक यानी बड़ा बताते हुए कहा कि इसमें पृथ्वी की उत्पत्ति, संरचना, इसके प्राकृतिक स्वरूप, जैविक घटकों के बारे में बताया, विश्लेषण किया, इनके संबंधों के अध्ययन के बारे में भी बताया है।
रीजनल इंटर रिलेशनशिप के बारे में बताया है कि वस्तु और घटनाओं को साथ में कैसे अनुरूप अंतर पाया जाता है इनके बराबर, कि वस्तु और घटना और प्रकृति कैसे रिलेट करती है। हम्बोल्ट ने ही एकता की विचारधारा के बारे में बताया है। इसका मतलब यह है कि प्रकृति में जो भी वस्तुएं उपस्थित हैं वे भले भिन्न दिखाई दें, अलग दिखाई देती हों, लेकिन किसी न किसी प्रकार से उन सभी में आपस में संबंध है। इन्होंने भौतिक भूगोल में भी कई योगदान दिए, जैसे इन्होंने कोटोपैक्सी और चिम्बार्जो ज्वालामुखी का विस्तृत वर्णन करने वाले पहले व्यक्ति थे। जलवायु और मीट्रोलॉजी में इन्होंने काफ़ी योगदान दिया। इन्होंने ही परमाफ्रॉस्ट का सटीक विश्लेषण किया था। परमाफ्रॉस्ट का मतलब होता है जीरो डिग्री से कम तापमान वाले स्थान के बारे में बताना। हम्बोल्ट ने बॉटनिकल Geography में भी एक अहम योगदान दिया है और इन्होंने ही भूगोल में मानव का स्थान कितना इम्पोर्टेंट है ये बताया है। अब आप समझ सकते हैं कि हम्बोल्ट की रुचि लगभग सभी विषयों में और सभी पर सटीक और इन्होंने योगदान भी अच्छा दिया। हम्बोल्ट ने यह भी बताया कि सभी प्रजातियों का उद्गम एक ही है और कोई भी प्रजाति हीन या श्रेष्ठ नहीं होती। ये इनका बहुत ही इम्पोर्टेंट स्टेटमेंट था। हम्बोल्ट एक निश्चयवादी विचारक थे क्योंकि इन्होंने प्राकृतिक तत्वों के प्रभाव को एक दूसरे से रिलेट माना था और मानव के काम का प्रभाव प्रकृति पर पड़ता है, इसके बारे में भी समझाने का प्रयास किया था। हम्बोल्ट ने मानचित्र बनाने की विधियों में भी कई बार योगदान दिया। आपको बता दूं कि इन्होंने ही सबसे पहले पनामा नहर बनाने का सुझाव दिया था, जो आजकल आप पनामा जो देश है साउथ अमेरिका में, वहाँ पे एक पनामा नहर देखते हैं। इसको सबसे पहले बनाने का जो सुझाव था वो हम्बोल्ट ने ही दिया था। उसे पनामा कैनाल भी कहा जाता है। हम्बोल्ट को आधुनिक शास्त्रीय काल का प्रथम विद्वान माना जाता है और आधुनिक भूगोल, क्रमबद्ध भूगोल, जलवायु विज्ञान का जनक कहा जाता है और इन्हें जर्मन का भारतेंदु भी कहते हैं। अगर आपसे कभी क्वेश्चन पूछ लेगा कि जर्मनी का भारतेंदु किसे कहा जाता है तो इसे आप याद रख सकते हैं कि अलेक्जेंडर वॉन हम्बोल्ट को ही जर्मन भारतेंदु कहा जाता है। इन्होंने ही कॉस्मोग्राफी शब्द का प्रयोग किया, जिसके दो भाग हैं, यूरेनोग्राफी और Geography. अब देखते हैं कि हम्बोल्ट के नाम पर किन-किन भौगोलिक चीज़ों का नाम पड़ा है, क्योंकि इन्होंने बहुत सारे शोध किए हैं तो आप समझ ही सकते हैं। हम्बोल्ट ने दक्षिण अमेरिका के पश्चिमी तट पर स्थित पेरू जलधारा है, जिसकी खोज इन्होंने ही की थी, इसलिए इसे हम्बोल्ट जलधारा कहते हैं। ये ठंडी जलधारा है। इसी तरह यूएसए के नेवादा राज्य में एक नदी है जिसका नाम हम्बोल्ट के नाम पर रखा गया है, क्योंकि इन्होंने इसकी खोज की और नक्शा बनाया था। हम्बोल्ट खाड़ी जो उत्तरी कैलिफोर्निया में है, हम्बोल्ट ग्लेशियर ग्रीनलैंड में है, हम्बोल्ट पर्वत चोटी कोलोराडो में है और हम्बोल्ट श्रेणी जो न्यूजीलैंड में है।
हम्बोल्ट ने इस प्रकार भूगोल और कई क्षेत्रों में योगदान दिया और फिर अट्ठारह में इनका निधन हो गया था। तो आप समझ सकते हैं कि हम्बोल्ट कितनी बड़ी शख्सियत थी। ये एक बहुत ही उच्च कोटि के विद्वान थे और एक संपन्न परिवार में पैदा होने का इन्होंने काफ़ी सही ढंग से, जिसे कहते हैं, अपने जीवन में इम्प्लीमेंट किया और अपने फोकस, जिसे कहते हैं साइंस के प्रति फोकस बहुत अच्छा था। इन्होंने Geography के क्षेत्र में, जियोलॉजी, botany, कोई भी क्षेत्र नहीं छोड़ा, हर जगह इन्होंने अपना योगदान दिया और हर चीज़ का एक सही विश्लेषण भी किया, क्योंकि इन्होंने यात्राएं भी बहुत की थी, तो इन्होंने हर क्षेत्र को एनालाइज किया था। तो ये था अलेक्जेंडर वॉन हम्बोल्ट के बारे में। हम साइंस के क्षेत्र में और दूसरे इन्वेंटर्स और वैज्ञानिकों के बारे में और भी बताएंगे अलग-अलग वीडियोस में। So thanks for watching this video. Please like, subscribe and comment.